जहाँ पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस विधायक किरण चौधरी ने हरियाणा संशोधन विधेयक 2021 पर सवाल उठाते हुए जनता टीवी से खास बातचीत की।
हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है। इसी बीच कांग्रेस की जो नेता हैं, पूर्व मंत्री हैं Kiran Choudhary, उन्होंने जो पिछले जो अगस्त में सेशन हुआ था विधानसभा का, उसमें जो बिल पारित किया गया था भूमि अर्जन विधेयक, जो सरकार संशोधित विधेयक 2021 लेकर आई थी, उस पर कई तरह के सवाल उठाए हैं। मैम, अभी जो है वो शीतकालीन सत्र चल रहा है, लेकिन मानसून सत्र जो अगस्त के महीने में हुआ था उसमें भूमि अर्जन विधेयक सरकार लेकर आई थी। आप कह रहे हैं कि वो अभी तक उसको राज्यपाल की मंजूरी तो नहीं मिली है, लेकिन उसमें खामियां हैं। किस तरीके की खामियां आप उसमें देखती हैं?
एक तो बहुत ही बैडली ड्राफ्टेड बिल है और पूरी तरह से कलर्ड बिल है, मैं तो यूं कहूँगी अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है, मतलब ये किसानों को, किसान जो टेनेंट्स हैं ज़मीन के ऊपर उनको, या जिनके पास भी कोई ज़मीन है और उनकी जो राइट्स हैं उनको हनन करने का जो कानून जो है ये बनाया गया है। तो ये जो तीन काले कानून अब केंद्र ने जो लिए हैं, वापस कर दिए हैं, तो उसी स्पिरिट के अंदर हरियाणा को भी ये बिल जो है, जो किसानों के और आम आदमी के विरुद्ध में है, ये वापस कर देना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी ऐसी त्रुटियां हैं जो जो पूरी तरह से पिछली बार भी मैंने विधानसभा सत्र के दौरान सदन पटल के ऊपर कही गई थी और वो भी बड़ी डिटेल से सारा बताया था। इनको भी मालूम है कि किस तरह से वो है और जिस तरह से ये पास करा गया है मनी बिल करके, ये मनी बिल तो है ही नहीं, तो मनी बिल करके पास हुआ है, तो ये इसको जो है आनन फानन के अंदर इसको करेक्ट करके और यूं कह के कि इसके ये टाइपोग्राफिकल एरर है, जो मैंने पॉइंट आउट करा था कि जो प्रोविजो जो है टेन ए के अंदर इंसर्ट करा गया है, उसके अंदर प्रोविजो तो कोई डाला ही नहीं है, तो ये करेक्शन ऐसे नहीं हो सकती, ये खाली विधानसभा के अंदर वापस लाया जाए, वहां पे पूरी चर्चा हो और उसके बाद जो है उसके ऊपर जो हश्र हो वो सरकार देखे। लेकिन मेरा अपना मानना है, क्योंकि अब ये बिल जो है, कल की सूची मैंने देखी जो सारे बिल्स आए हैं उस सूची के अंदर नहीं है, तो ये अच्छा मौका पड़ा है कि जब तीन काले कानून वापस हो गए हैं तो ये जो चौथा काला कानून जो हरियाणा सरकार ने यहाँ पे विधानसभा के अंदर पास करा था वो भी वापस ले लिया जाए तो किसानों के हित की बात होगी।
जब ये बिल जब मानसून सत्र हुआ था अगस्त में हरियाणा विधानसभा का, तब आपने इसके ऊपर विस्तार से चर्चा हुई थी, इसके ऊपर लंबा जो है वो एक सत्ता पक्ष विपक्ष के बीच में बहस हुई थी। तब भी आपने कहा था कि ये बिल जो है वो किसान के हित में नहीं है। तो अभी जो है वो बिल, हालांकि राज्यपाल की मंजूरी इस बिल पर नहीं है, लेकिन आप क्या देखते हैं कि किसान का इसमें किस तरीके से नुकसान होगा इस बिल के पारित होने के बाद? अगर राज्यपाल की मंजूरी इस पे हो जाती है तो इसका नुकसान किसान को किस रूप में है?
इसका नुकसान ये है, देखो 2013 का जो ओरिजिनल बिल है उसका अमेंडमेंट कर रहे हैं। 2013 का जो बिल है वो किसानों के भी हक में है और सरकार के हक में भी है, मतलब वो दोनों समन्वय बनाता है और वो बैलेंस करता है।
और अच्छा बिल है, अच्छा कानून है वो। अब उसको अमेंड करके इस तरह से अमेंड करना, ये तो खाली अपने चहेतों को फायदा पहुंचाने वाली बात है। क्रोनी कैपिटलिज्म जिसको हम कहते हैं, उसको बढ़ावा देने की बात जो है ये करने की कायबाद है। सच्चाई ये है कि उस बिल में ये 2013 के बिल में ये है कि कोई भी जमीन को अधिग्रहण करा जाएगा तो 70% की उसमें रजामंदी होनी जरूरी है और कलेक्टर जो है वो जाकर वो वहाँ पे पूरी की पूरी हियरिंग लेगा और उसके बाद जो है उसके ऊपर अपना अवार्ड देगा। अब इस बिल के अंदर जो है पूरा का पूरा अमेंडमेंट के जरिए वो पूरा do away कर दिया, खत्म कर दिया इस गार्ब के अंदर कि भाई जो ये उन पीपीपी प्रोजेक्ट्स जो हैं उनके कि उनको लेके आना है तो उसके लिए कहते हैं इसको do away कर दो। और किसान ये जो सरकार जो है वो जो विकास के कार्य करना चाहती है उसके विकास के कार्य रुके हुए हैं, ये बात कही जाती है। लेकिन ये बात सत्य नहीं है, क्योंकि उसकी अपनी प्रक्रिया है, एक जमीन अधिग्रहण की एक अपनी प्रक्रिया है, वो प्रक्रिया जब पूरी होती है सरकार जमीन अधिग्रहण करती है। लेकिन इस तरह से जिस तरह से ये करने की कोशिश कर रहे हैं, ये हनन है राइट्स का, किसानों का, उन टेनेंट्स का, उन लोगों का जिनके जमीनों के ऊपर कोई स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, सारा कुछ। और फिर दूसरी बात जो सबसे अहम है, दो चीजें तो इन्होंने do away कर दी, 70% और कलेक्टर को जाने की जरूरत नहीं है। तीसरा जो है कि जहां पे जमीन, जो जमीन में पानी लगता है उस जमीन को भी आप ले सकते हैं, उसकी भी अधिग्रहण कर सकते हैं। तो ये कहाँ की मतलब हुआ, 2013 की उसमें नहीं कर सकते। फिर तो ये एक पॉइंट और है कि मल्टी क्रॉप्स जहां पे जिस जमीन पे, मतलब जो उपजाऊ जमीन है किसानों की, जिससे सोना उगलते हैं वो वो जमीन भी आप अगर कहते हैं अपने चहेतों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंदर आप देने की कायबात कर रहे हैं, तो इसका मतलब तो बहुत दुर्भाग्य की बात है हमारे स्टेट के लिए।
पिछली बार जब मानसून सत्र में ये बिल जब सरकार लेकर आई, पारित इसको जब किया गया, तो मुख्यमंत्री ने कहा कि विपक्ष जो है वो बेवजह का हंगामा कर रहा है, चूंकि हम जब विकास की परियोजना को लेकर आते हैं तो कई जगह विरोध होता है और उस विरोध के चलते वो विकास की परियोजना अटक जाती है, इसलिए हमारे लिए जरूरी है कि हम इस अमेंडमेंट को लेकर आए। ये मुख्यमंत्री ने आप सदन के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था।
विकास का कोई भी कार्य जहां पे हो रहा है हम उसके विरुद्ध नहीं है और हम चाहते हैं कि विकास के काम जो हैं बगैर अटके होएं। और ये बात कहनी कि विकास के कार्य के हम विरुद्ध हैं, ये बिल्कुल गलत बात है और ये कहते हैं गुमराह करने वाली बात है। सच्चाई ये है कि ये ऐसी जमीन, देखो फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, जैसे एक जमीन है किसी गैर मुरासी की, टेनेंट्स हैं, उनका जो है हक है, नॉन प्रॉपर्टी हक जो है एक जमीन पर है, और वो जमीन अधिग्रहण आप कर रहे हैं तो वो कहाँ जाएंगे बेचारे, कहाँ पे वो दरवाजा खटखटाएंगे। रेवेन्यू रिकॉर्ड के अंदर उनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन उनका उसके अंदर हक है, तो वो वो खत्म हो गए। रूरल एरियाज के अंदर जो है ये ये प्रैक्टिस वैसे कहते हैं महिलाओं को आगे बढ़ाओ, महिलाओं को एम्पावर करो, लेकिन जो कोपार्सनरी राइट्स जो महिलाओं की हैं बाप दादा दादा लाई जमीन के अंदर, वो जमीन वो जो है वो लिखत में तो नहीं होती, वो तो राइट्स होती हैं। तो वो उसको क्या कहते हैं आप किस तरह से आप उसको सुलझाएंगे, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। फिर मल्टीपल सेल्स होती हैं, कई बार एक प्रॉपर्टी की मल्टीपल सेल्स हो जाती हैं, किसी को मालूम नहीं होता है कि भाई मेरी प्रॉपर्टी की मल्टीपल सेल्स हो गई हैं, वो उसका आप क्या कहते हैं कैसे कहाँ पे धक्के खाते फिरोगे। फिर आपका राइट टू एक्सेस है, मतलब आ, मेरे घर का रास्ता जो है आपके जमीन में से निकलता है, ये मेरी राइट है, वो आपने बेच दी तो आपका कहते मेरा, मैं तो मारी गई, आप समझ रहे हो। तो ये सारे के सारे ये इस तरह के कॉन्फ्लिक्टिंग है, जैसे फॉरेस्ट लैंड है, रिवर बेसन के लैंड्स हैं, सो ये सारी चीजें तभी एक्वायर हो सकती हैं जब उसकी proper process, due process follow करी जाए, जो हमारे कानून के अंदर निर्धारित है। सेक्शन चार, छः, पाँच, छः, ग्यारह, सारा का सारे ये सेक्शंस हैं, वो निर्धारित तौर से जब हुआ होता है तो अधिग्रहण जमीन की होता है। लेकिन सरकार अगर निर्धारित तरीके से नहीं करना चाहती और ये आ, मतलब जल्दबाजी में ये करना चाहती है, उनके हकों को हनन करके, ये तो गलत है।
तो ये शीतकालीन सत्र का जो अगले दिनों की जो कार्रवाई शुरू होगी तो उसमें आप इस बिल को जो पिछली बार मानसून सत्र में पारित किया गया है, जो अभी तक राज्यपाल को जिस पे मंजूरी नहीं मिली है, इसके मुद्दे को किस तरीके से उठाएंगे और साथ ही अन्य जो तमाम आपने प्रस्ताव दिए हैं उस पर आपकी क्या मांग है?
विधानसभा में मैं उठाऊंगी इस बात को और देखते हैं अब ये क्या करते हैं, क्योंकि इन्हें भी मालूम है कि ये गलत तरीके से ये जो है बिल, मनी बिल करके ये पास करा गया, जो ये मनी बिल है नहीं। और अभी मौका पड़ा है कि जब इतना तीन केंद्र ने तीनों काले कानूनों को वापस लिया है, तो ऐसा काला काला कानून चौथा हरियाणा सरकार क्यों बनाए, क्यों आ, लोगों के हितों का हनन हो। तो जब ये कानून ही नहीं बना है तो इसको वापस लिया जाए, मेरी तो मांग ये है। लेकिन अगर ये नहीं करना चाहते तो कम से कम विधानसभा में वापस लेकर आए, उसके ऊपर दोबारा से हम चर्चा करके इनको बताएंगे सारी बात, और जो है सेलेक्ट कमेटी को भेजा जाए जो भी है। लेकिन ये कहना कि ये नीचे से ये कोशिश जो करी जा रही है कि इसको जो एरर्स जो मैंने पॉइंट आउट करे हैं कि ये टोपोग्राफिकल एरर्स हैं और ये सब्सटेंस वाले एरर्स नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत है। ये तो मतलब पूरी तरह से मैंने पॉइंट आउट करा है कि ये टोपोग्राफिकल एरर्स नहीं है और ये रेक्टिफिकेशन जो है अंडर सेक्शन 162 जो है इसमें नहीं हो सकता इसके अंदर, तो इसको तो वापस आपको लेकर आना पड़ेगा।
हमारे साथ कांग्रेस की नेता और विधायक किरण चौधरी थे, जो ये कह रहे हैं कि भूमि अर्जन विधेयक 2021 संशोधित विधेयक जो अगस्त में हुए मानसून सत्र में पारित किया गया है वो काला कानून है हरियाणा के किसानों के लिए। ऐसे में सरकार को उस अपने काले कानून को वापस लेना चाहिए जिस पे अभी तक राज्यपाल की मंजूरी भी नहीं हुई है। ऐसे में सरकार के पास मौका है कि उसको वापस लिया जाए। इसके साथ ही किरण चौधरी ने साफ कहा है कि ये भूमि अर्जन संशोधित विधेयक किसानों के हित में नहीं है, ये उनके जो अधिकार हैं जमीन मालिकों के, किसानों के, उनका हनन है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह और Janta TV, चंडीगढ़।